राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय 18 Moksha Sannyas Yogo का श्लोक 55 संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित समझेंगे। पहला चरण, भ के साथ आधा का भक, आधे त के साथ यात्या, भक्त्या। मा, म में अ मिक्स करना, माम अभी जानाति। पहला चरण रिपीट, भक्त्या माम अभिजानाति। दूसरा चरण, या वा के साथ आधा न, यावान, य पूरी के साथ आधा श यश, चा, मात्रा के अंदर आधा सा चा के साथ चास, म पर ई की मात्रा चासमी, त के बाद में आधा त है, उस आधे त के पास छोटी सी लाइन, वो भी आधा त, तो त पूरे के साथ आधा त तत्, और फिर एक आधा त है दिख रहा है उसको व के साथ त्व, तत्व, और फिर एक पूरा त, तत्व त, त में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, तत्वतः। दूसरा चरण रिपीट, यावान यश्चास्मि तत्वतः। पहला और दूसरा चरण साथ में, भक्त्या मामभिजानाति यावान यश्चास्मि तत्वतः। तीसरा चरण, त पूरे में अ मिक्स करना है, ततो, माँ के ऊपर अनुस्वार आधा म माम, त के साथ आधा त तत् और आधे त के साथ व त्व, तत्वतो। ज्ञा, ज्ञा के साथ आधा त ज्ञात्वा। तीसरा चरण रिपीट, ततो माम तत्वतो ज्ञात्वा। चौथा चरण, विष, श में अ मिक्स करेंगे, विशति, तद, दोनों अक्षर पूरी, दोनों में अ मिक्स करेंगे, तद, न पूरी के साथ आधा न नन, त पूरे में अ मिक्स करेंगे, त, र पूरे के साथ आधा म रम, तरम। चौथा चरण रिपीट, विशति तदनंतरम। तीसरा और चौथा चरण साथ में, ततो माम तत्वतो ज्ञात्वा विशति तदनंतरम। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, भक्त्या मामभिजानाति यावान यश्चास्मि तत्त्वतः ततो माम तत्त्वतो ज्ञात्वा विशति तदनंतरम। एक बार फिर से, भक्त्या मामभिजानाति यावान यश्चास्मि तत्त्वतः ततो माम तत्त्वतो ज्ञात्वा विशति तदनंतरम।
श्लोक का अर्थ समझेंगे। इस श्लोक में भगवान पराभक्ति का फल बताएंगे, क्योंकि इससे पिछले श्लोक में भगवान ने बताया था कि ब्रह्म रूप बना हुआ प्रसन्न मन वाला साधक न तो किसी बात के लिए शोक करता है और न ही किसी बात की कामना या इच्छा करता है। वो सभी प्राणियों में समान भाव रखने वाला रहता है, इसलिए ऐसा साधक पराभक्ति को प्राप्त करता है। अब पराभक्ति का क्या फल है वो आज के श्लोक में हम देखते हैं। पहले शब्दों के अनुसार अर्थ, भक्त्या पराभक्ति से, माम भी जानाति। देखो इसमें म पूरा है, इसके आधे म को माँ के साथ करेंगे तो माम यानी मुझे, म में अ मिक्स किया तो अभी जानाति यानी जान लेता है। यावान जितना हूँ, यश चास्मी, यश चास्मी मतलब आदर्श य के बाद का विसर्ग हटके और शब्दों के साथ जोड़ने पर आया तो यह यानी जो, चास्मी यानी च धन अस्मि, च यानी और, अस्मि यानी हूँ, तत्वतः यानी तत्व से, ततो, ततो यानी फिर, ततो माम, माम यानी मुझे, तत्वतो तत्व से, ज्ञात्वा जानकर, विशते प्रविष्ट हो जाता है, तदनंतरम उसी समय या तत्काल। पूरा अर्थ क्या निकला? उस पराभक्ति से मैं जितना हूँ और जो हूँ इसको तत्व से जान लेता है, फिर मुझे तत्व से जानकर तत्काल प्रविष्ट हो जाता है। तो जब जो भक्त किसी भी बात की कोई कामना नहीं करता और कुछ भी बात का दुख संसार के लिए लगता हो, लेकिन वो किसी बात के लिए शोक नहीं करता और सभी प्राणियों में समान भाव रखने वाला होता है, तो ऐसा व्यक्ति जब पराभक्ति को प्राप्त करता है तो पराभक्ति से वह ये मान लेता है कि वो मैं जितना हूँ और जो भी हूँ, मतलब परमात्मा जितने भी हैं और जो हैं, इस बात को वो तत्व से जान लेता है और भगवान को जो तत्व से जान लेता है वो उसी समय भगवान से एकीकार हो जाता है, भगवान में प्रविष्ट हो जाता है। तो इस प्रकार से ये मतलब हुआ कि भगवान में प्रविष्ट होने का मतलब हुआ कि जो हम मानते हैं कि मैं अलग हूँ और भगवान अलग हैं, ये भिन्नता का भाव पूरी तरीके से मिट जाता है। और तत्व से जानने पर हम ये मान लेते हैं कि भगवान ही हर जगह पर है, भगवान और हम में कुछ भी भिन्न नहीं है, हम तो अभिन्न हैं, एक दूसरे के परमात्मा के अंश हैं हम, इसलिए हम परमात्मा से किसी भी प्रकार से अलग हो ही नहीं सकते हैं। और जब व्यक्ति इस बात को जान लेता है कि केवल हम परमात्मा ही सब कुछ है और हम परमात्मा के अंश हैं, इस पूर्ण भाव को तत्व से जान लेने वाला व्यक्ति ही मनुष्य जन्म के सार्थकता को निभाता है। मतलब उसी मनुष्य का जीवन लेना सार्थक है, जो ये बात मान लेता है कि हर सब हर स्थान पर हर समय केवल और केवल परमात्मा ही है। जो कुछ भी है वो केवल परमात्मा ही है। हम उस परमात्मा से एक क्षण के लिए भी अलग नहीं हो सकते हैं। हर जगह पर हम परमात्मा में ही हैं। तो इस तरह से परमात्मा और मुझमें किसी भी प्रकार की कोई भिन्नता नहीं है। ये बात को जानने वाला व्यक्ति स्वतः ही परमात्मा में प्रविष्ट हो जाता है। तो इस प्रकार भगवान ने श्लोक में बोला कि मैं जितना भी हूँ, जिस भाव वाला भी हूँ, जिन रूप, गुण और कर्म वाला हूँ, उस मेरे समग्र रूप को जो तत्व से यथार्थ अनुभव कर ले, वो ही इस मनुष्य जीवन की सार्थकता को निभा रहा है। और ये कार्य केवल और केवल भगवान की कृपा से संभव है। भगवान को तत्व से केवल वही जान सकता है जिस पर भगवान की कृपा हो। भगवान को जानने का मतलब कि परमात्मा और हम में कुछ भी भिन्नता है ही नहीं। हम अभिन्न हैं, हम परमात्मा के अंश हैं, हमारा केवल संबंध परमात्मा से है। इस संसार में तो केवल हम अपने कर्तव्यों को निभाने आए हैं। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपकी शरण में हूँ, आप कृपा करें, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण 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 नारायण।